अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेक्चर थ्री जो है वो अपना ऑडिट एंड एश्योरेंस का वो स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर आज के जो हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं वो क्या-क्या हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहला लेवल्स ऑफ Assurances, कि हमने पढ़ा था कि एश्योरेंस जो होती है, ठीक है, वो एक कॉन्फिडेंस होता है, वो एक ओपिनियन होता है जो कि एक auditor to be specific management की बनाई हुई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे देता है, ताकि शेयर होल्डर यानी कि जो आपका यूज़र है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, उसका कॉन्फिडेंस जो है वो इन्हांस हो सके। यही हमने एश्योरेंस इंगेजमेंट की डेफिनेशन में भी पढ़ा था कल और पिछले लेक्चर के अंदर। और आज हम जो है वो उसके लेवल्स पढ़ेंगे कि किस किस तरह की एश्योरेंस जो होता है वो एक ऑडिटर जो है वो एक प्रैक्टिशनर जो है वो दे सकता है मैनेजमेंट की बनाई हुई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर या फिर किसी भी सब्जेक्ट मैटर के ऊपर। ठीक है जी, तो तीन तरह की होती हैं, लिमिटेड, रीजनेबल और एब्सोल्यूट। अब हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हमारा जो सेकंड लर्निंग ऑब्जेक्टिव है आज का वो है Inherent Limitations of Audit, के ऑडिट के अंदर कौन सी इनहेरेंट यानी कि बाय बर्थ जो लिमिटेशंस हैं जिनको रिमूव नहीं किया जा सकता, जिनको मिनिमाइज तो किया जा सकता है लेकिन बिल्कुल सिरे से ही ख़त्म नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो वो कौन सी लिमिटेशंस हैं जो ऑडिट को लिमिट कर देती हैं, जिसकी वजह से हम लोग जो एक ऑडिटर जो होता है वो कुछ प्रोसीजर्स नहीं परफॉर्म कर पाता। ठीक है जी, तो हमारा जो टॉपिक है उस पर चलते हैं। सबसे पहले आता है जी लेवल्स ऑफ एश्योरेंस, कि एक एश्योरेंस जो होती है, ठीक है, उसके कितने लेवल्स होते हैं। यहाँ पर लेवल्स का ये मतलब है कि वो कौन से लेवल की एश्योरेंस होती हैं, ठीक है, जो एक auditor to, to be specific provide करता है शेयर होल्डर को। सबसे पहली बात लिमिटेड एश्योरेंस। लिमिटेड एश्योरेंस जो है, ठीक है, वो क्या होती है, वो एक ऐसी टाइप की एश्योरेंस होती है जो कि बहुत लिमिटेड होती है। लिमिटेड यानी कि लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म करने से, हमने पढ़ा था कि एक ऑडिटर जो होता है, ठीक है, वो कुछ प्रोसीजर्स परफॉर्म करता है और उसके बाद वो एक ऑडिट रिपोर्ट के अंदर जो है वो अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करता है। ठीक है, वो प्रोसीजर्स किस पे परफॉर्म कर सकता है, वो प्रोसीजर्स उन सब्जेक्ट मैटर यानी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे परफॉर्म किए जा सकते हैं। वो प्रोसीजर्स इंक्वायरी भी हो सकती है, मैनेजमेंट से इंक्वायरी की होगी कि भाई बताओ ये वाली इस चीज़ की कैलकुलेशन किधर है, ये जो रिवैल्यूएशन की आपकी अमाउंट आ रही है, ये रिवैल्यूएशन आपने एसेट की की है इसके अंदर इस क्लास की, ठीक है, इसको इसकी वो रिपोर्ट की तरह इंडिपेंडेंट वैल्यूअर की, जिससे पता लगे कि इसकी यही रिवैल्यूड अमाउंट है, ठीक है, फॉर इस तरह की बाकी सारी भी चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो limited assurance basically is that type of assurance in which limited procedures are performed. सबसे पहली बात कि लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म किए जाते हैं, उसके बाद नेगेटिव कंक्लूजन दिया जाता है।
यानी कि एक ऑडिटर, मैंने बोला था ना कि एक ऑडिटर जो होता है वो या तो कह सकता है कि financial statement present true and fair view. इसका क्या मतलब हुआ कि मैनेजमेंट की बनाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन आ रही है वो सारी की सारी ट्रू एंड फेयर है। और एक ऑडिटर ये भी कह सकता है कि financial statements do not present true and fair view. इसका मतलब भी यही है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो उसके अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन आ रही है वो true and fair view present नहीं कर रही। तो जी नेगेटिव कंक्लूजन फिर क्या हुआ, उसको हम नेगेटिव एश्योरेंस भी कहते हैं, ठीक है। तो नेगेटिव कंक्लूजन क्या हुआ, जो कि इस स्टैंडर्ड लाइन के अकॉर्डिंग एक ऑडिटर अगर अपना ओपिनियन देता है that nothing has come to our attention, कि मेरी नज़र से कोई ऐसी चीज़ नहीं गुजरी, that causes us to believe, जिस जो मुझे इस चीज़ को बिलीव करने में जो है वो इस पर यकीन कर, करा दे that the financial statements do not give true and fair view, के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो बनाई हुई हैं मैनेजमेंट की वो ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रही। इसका अगर आप डायरेक्ट मीनिंग देखें तो वो वही है कि financial statement do not present true and fair view. लेकिन एक ऑडिटर जब नेगेटिव कंक्लूजन देता है तो वो इस तरह से देता है कि भाई मैंने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को रिव्यू किया है मेरी नज़र से कोई चीज़ नहीं गुजरी जिसके जिससे प्रूव हो सके कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो मैनेजमेंट ने बनाई है उस वो ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है। हो सकता है आगे हो, ठीक है, यानी कि फाइनेंशियल क्योंकि लिमिटेड एश्योरेंस दी जा रही है, लिमिटेड एश्योरेंस जो होती है उसके अंदर फॉर एग्जांपल आप उसको कह सकते हैं कि ये फिफ्टी परसेंट एश्योरेंस है। फिफ्टी परसेंट एश्योरेंस के अंदर, ठीक है, आप अगर फिफ्टी परसेंट आप एश्योरेंस दे रहे हैं तो फिफ्टी परसेंट ये भी चांसेस है कि आपकी एश्योरेंस गलत हो, ठीक है। तो एक ऑडिटर सेफ साइड पे रहने के लिए जब लिमिटेड एश्योरेंस देता है तो वो किस बेस पे देता है, नेगेटिव एश्योरेंस की बेस पर कि भाई नेगेटिव कंक्लूजन दे देता है रिपोर्ट के अंदर कभी मेरी नज़र से कोई चीज़ नहीं गुजरी, ठीक है, जो इसको जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मैं ये प्रूव कर सके कि वो ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं है, लेकिन हो सकता है कि हो, ठीक है। लिमिटेड एश्योरेंस देने का मकसद ये होता है कि क्योंकि लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म किए होते हैं एक ऑडिटर ने, ये याद रखें कि जितने ज़्यादा प्रोसीजर्स परफॉर्म किए होंगे ऑडिटर ने उतना ही वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो सकेगा उन अपने प्रोसीजर्स पर और उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर कि भाई जितने मैंने प्रोसीजर परफॉर्म किए हैं अब मुझे पता है कि इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर उतनी ही ज़्यादा गलतियां हैं या उतनी ही ज़्यादा ये सही हैं। जितने कम प्रोसीजर परफॉर्म किए होंगे उसने, जितनी कम इन्वेस्टिगेशन की होगी, उतना ही एक ऑडिटर जो होता है वो अनसर्टन हो सकता है कि भाई हो सकता है इसके अंदर ये चीज़ें हो, हो सकता है ये चीज़ें हो। जिस तरह के अगर एग्जाम्पल दें तो सैम्पल बेसिस पे एक ऑडिटर जो होता है वो वर्क परफॉर्म करता है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि एक ऑडिटर जो होता है वो हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन को जो है वो टेस्ट करे, उस पर इन्वेस्टिगेशन करे, ठीक है। तो एक ऑडिटर हो सकता है कि अगर हंड्रेड ट्रांजैक्शंस हैं किसी भी लेजर के अंदर, किसी भी ट्रायल बैलेंस के अंदर, तो हो सकता है कि भाई वो हंड्रेड में से लिमिटेड एश्योरेंस है तो भाई हो सकता है वो 25 परसेंट ट्रांजैक्शन टेस्ट कर दे ओवरऑल, ठीक है, रैंडम बेसिस पे 25 ट्रांजैक्शन उठाए और उसको टेस्ट कर ले, ठीक है। अब उन 25 ट्रांजैक्शंस पर तो उसने प्रोसीजर्स परफॉर्म किए हैं जो कि एक लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म किए हैं उन 25 ट्रांजैक्शंस पर, उसके बावजूद जो बाकी का एरिया है, बाकी का सेवेंटी फाइव परसेंट है, उस पर तो ऑडिटर जो है वो बिल्कुल अनसर्टन है ना, कि क्योंकि हो सकता है, ज़रूरी तो नहीं है कि 25 परसेंट जो सैंपल का जो रिजल्ट है वो पूरी आप पॉपुलेशन पर बेस कर दे कि भाई 25 परसेंट ट्रांजैक्शन ठीक है तो बाकी सारी पॉपुलेशन भी ठीक है, 25 परसेंट ट्रांजैक्शन गलत हैं तो बाकी सारी पॉपुलेशन भी गलत है। इस तरह से हम नहीं कर सकते, जिसकी वजह से एक ऑडिटर जब लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म करता है तो उसकी लेस एश्योरेंस होती है, लेस ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती है अपने प्रोसीजर से रिलेटेड, अपने काम से रिलेटेड कि भाई हो सकता है इन इन चीज़ों के अंदर फिर भी गलती रह गई हो, इसलिए ऑडिटर अपने आप को सेफ साइड पे करने के लिए कह देता है कि भाई मेरी नज़र से कोई चीज़ नहीं गुजरी, लेकिन हो सकता है कि ऐसी कोई चीज़ हो जो कि प्रूव कर दे कि financial statement true and fair view नहीं दे रही। जी, आगे आता है कि ये प्रोवाइड किन किन केसेस के अंदर की जा सकती है। तो भाई प्रोवाइड हमेशा उन्हीं केसेस में की जाएगी जहाँ पे एक ऑडिटर जो होगा वो जो बनाई हुई उसका सब, जो सब्जेक्ट मैटर जो प्रिपेयर किया गया होगा उस पर वो थोड़ा बहुत अनसर्टन हो कि भाई हो सकता है कि ऐसा हो, हो सकता है वैसा हो, ठीक है। तो वो किन किन केसेस में हो सकता है? सबसे बड़ी बात तो ये है कि वो रिव्यू इंगेजमेंट में हो सकता है। रिव्यू इंगेजमेंट मैंने आपको बताया था कि अश्योरेंस इंगेजमेंट जो होती हैं उनकी दो टाइप्स होती हैं, एक वो ऑडिट इंगेजमेंट हो सकती है या वो रिव्यू इंगेजमेंट हो सकती है, ठीक है। तो रिव्यू इंगेजमेंट के केस के अंदर जहाँ पे एक ऑडिटर लेस प्रोसीजर्स परफॉर्म करता है तो वो लेस कॉन्फिडेंट होता है, तो जब वो लेस खुद लेस कॉन्फिडेंट है तो वो एक एश्योरेंस जो एज एन एश्योरेंस प्रोवाइडर वो यूज़र को भी गलत इन्फॉर्मेशन से गाइड नहीं कर सकता, इसलिए वो उसको भी लेस एश्योरेंस प्रोवाइड करता है कि भाई रिव्यू एंगेजमेंट है ये, ठीक है, इसके अंदर क्योंकि मैंने कम प्रोसीजर परफॉर्म किए हैं इस वजह से I am let's say fifty percent sure कि भाई ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ठीक हैं, लेकिन I am also 50% sure that maybe there is there is an error in those financial statements which I am not able to detect, ठीक है, which is which has not gone through my eyes but there may be some, ठीक हो गया। तो रिव्यू एंगेजमेंट्स की बात होगी। इसके बाद हमारे पास आता है जी फोरकास्ट एंड प्रेडिक्शंस, ठीक है। जब भी एक मैनेजमेंट का जो बंदा होता है वो यूज़र को, ठीक है, कोई ऐसी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करता है कि जिस पर यूज़र जो होता है उसने एश्योरेंस लेनी होती है जो कि एस्टिमेट पर बेस कर रही हों, उसकी जजमेंट पर बेस कर रही हों, तो वो एक ऑडिटर कभी भी हंड्रेड परसेंट मैनेजमेंट के बंदे की जजमेंट को नहीं माइंड में रख सकता, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि वो चीज़ उसने वो जो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर की होगी वो उसने अपने एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग की होगी, वो उसने अपनी जजमेंट के अकॉर्डिंग की होगी। तो एक ऑडिटर कभी भी हंड्रेड परसेंट जज नहीं कर सकता कि भाई ये इसने जो एस्टिमेट किया है ये इन इन अजम्पशंस को यूज़ करके ये एस्टिमेट बनाया है। तो क्योंकि एक ऑडिटर के पास लिमिटेड नॉलेज होती है इस केस के अंदर, वो लिमिटेड प्रोसीजर परफॉर्म करता है, तो कभी भी वो एस्टिमेट बेस पे जो चीज़ें बनाई जाती हैं, जो डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर की जाती हैं, उन पर वो ज़्यादा टाइप लेवल की एश्योरेंस नहीं प्रोवाइड कर सकता, जिसकी वजह से फिर वो लिमिटेड एश्योरेंस प्रोवाइड करता है। मोस्टली ये चीज़ें फोरकास्ट या जो आपके प्रोजेक्शंस होते हैं, फ्यूचर प्रोजेक्शंस, इनके अंदर की जाती हैं, क्योंकि फ्यूचर प्रोजेक्ट करना हमेशा एस्टिमेट की बेस पे किया जा सकता है। हम आज बैठ के कल की चीज़ का फैसला नहीं कर सकते, इसी वजह से हम आज बैठ के, हाँ हम ऐसे कर सकते हैं कि हम आज इधर बैठकर फ्यूचर की चीज़ को एस्टिमेट कर सकते हैं। किस बेस पे? पास्ट एनालिसिस की बेस पे। कि भाई पास्ट, फॉर एग्जांपल, अगर हमने फ्यूचर की सेल्स प्रिडिक्ट करनी है कि भाई हमारी कंपनी की फॉर एग्जांपल अगले साल की सेल कितनी होगी, 2021 की कितनी सेल होगी, ठीक है, तो हम आज बैठ के वो चीज़ को एग्जैक्ट एग्जामिन नहीं कर सकते, एग्जैक्ट प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, जिसकी वजह से फिर हम क्या करते हैं, अपना पास्ट ट्रेंड देखते हैं कि भाई 2017 के अंदर हमने बिजनेस स्टार्ट किया था, 2017 से 2018 पे हमने टोटल इतनी सेल्स की जिनकी परसेंटेज ये थी, और इस पर अगर हम इन्फ्लेशन का इफेक्ट डालें, जो कि ऑब्वियसली ज़रूरी है, हर साल इन्फ्लेशन का रेट चेंज होता है, कभी महंगाई ज़्यादा हो जाती है, कभी महंगाई कम हो जाती है, तो उस बेस पे अगर इन्फ्लेशन का इतना इफेक्ट डालें तो अगले साल की सेल हमारी इतनी होनी चाहिए। अब इस तरह से करते करते हम लोग 2020 से लेकर 2021 की सेल्स जो हैं उनको एग्जामिन, उनको प्रोजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैनेजमेंट ने भी इसी तरह से कोई ना कोई प्रोजेक्शंस की होती हैं, कोई फ्यूचर एस्टिमेट्स लगाए होते हैं, जिनको एक ऑडिटर 100% एक्यूरेसी से नहीं देख सकता, कह सकता कि भाई ये चीज़ें उसने इस तरह से की होंगी। क्यों? क्योंकि हर बंदे के अपनी जजमेंट्स होती हैं, हर बंदे की अपनी थिंकिंग होती है जिसके थ्रू अजम्पशंस यूज़ कर सकता है, जिसके थ्रू जो है वो उन एस्टिमेट्स को प्रिडिक्ट करे, ठीक है। तो वो ज़रूरी नहीं कि दोनों बंदों की सेम जो है वो जजमेंट हो। तो on to be, to be on the safe side एक ऑडिटर जो होता है वो इन केसेस के अंदर लिमिटेड एश्योरेंस देता है कि भाई हो सकता है कि ये ये चीज़ें हों, लेकिन हो सकता है ये चीज़ें ना हो। To be on the safe side, क्योंकि वो लिमिटेड प्रोसीजर्स परफॉर्म करता है और वो नेगेटिव एश्योरेंस, नेगेटिव कंक्लूजन की फॉर्म में अपनी रिपोर्ट में लिखता है, जिसकी वजह से एक ऑडिटर वो लिमिटेड एश्योरेंस देता है user of the financial statements को। जी, इसके बाद हमारे पास जो आती है एश्योरेंस, वो आती है दूसरे टाइप की एश्योरेंस जिसको हम कहते हैं रीजनेबल एश्योरेंस। रीजनेबल एश्योरेंस क्या होती है जी? सिंपल सी बात है, उसका ऑपोजिट कर लें। जहाँ पे एक ऑडिटर अनसर्टन होता है, ठीक है, कि मेरा दिया हुआ जो कंक्लूजन है वो गलत हो सकता है, वो सही हो सकता है, या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो प्रेजेंट की हैं या वो जो सब्जेक्ट मैटर जिस पर मैंने एश्योरेंस देनी है उसके अंदर ये ये चीज़ें हो सकती हैं, ये नहीं हो सकती, तो उसके कंपैरिजन में अगर हम रीजनेबल एश्योरेंस की बात करें तो एक ऑडिटर पॉजिटिव कंक्लूजन देता है कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स गिव और do not give true and fair view. एक लाइन में बात खत्म कर दी उसने कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या तो वो कहेगा give true and fair view, इसका क्या मतलब है कि पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो ऑडिटर की जजमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसने जो प्रोसीजर्स परफॉर्म किए हैं उनके अकॉर्डिंग ये प्रूव किया जाता है कि ऑडिटर जो है वो कह रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर जितनी फिगर्स आ रही हैं वो सारी की सारी ट्रू एंड फेयर व्यू हैं, प्रेजेंट कर रही हैं, उनके अंदर कोई गलती, कोई मिसस्टेटमेंट नहीं है। या फिर एक ऑडिटर कहेगा कि do not give true and fair view, हो सकता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर ये जो चीज़ें हैं ये गलत हों, ठीक है, तो इस वजह से मैं ये अश्योर कर रहा हूँ कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हैं वो ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दे रहे। इसके अंदर और ये जो डू नॉट वाली बात है इसके अंदर और लिमिटेड एश्योरेंस वाली बात के अंदर डिफरेंस है।
एक लिमिटेड एश्योरेंस के अंदर हम लेस प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं, इस वजह से हम अपने आप को सेफ साइड पे रखने के लिए नेगेटिव कंक्लूजन दे देते हैं भाई कि हमने ये जो प्रोसीजर्स परफॉर्म किए लिमिटेड से, इसके अकॉर्डिंग हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि भाई मेरी नज़र से कोई ऐसी चीज़ नहीं गुजरी जो कि प्रूव कर सके कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई ना कोई गलती है, लेकिन हो सकता है कि हो। जबकि रीजनेबल एश्योरेंस के अंदर हम फट से कह देते हैं कि जी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर कोई गलती नहीं है, या फिर financial statements do not present true and fair view, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग बिल्कुल सर्टन होते हैं, उसमें हम सर्टन नहीं होते, ठीक है, लिमिटेड एश्योरेंस में। क्यों? क्योंकि हमने लेस प्रोसीजर्स परफॉर्म किए होते हैं, जबकि इन केसेस के अंदर हमने एक्सटेंसिव प्रोसीजर्स परफॉर्म किए होते हैं, ज़्यादा प्रोसीजर परफॉर्म किए होते हैं, जिनकी बेस पे हम लोग हाई लेवल ऑफ एश्योरेंस दे सकते हैं, क्योंकि हमने ज़्यादा काम परफॉर्म किया है, इसलिए हम ज़्यादा सर्टन हैं इस बात को कहने में कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो true, true and fair view दे रही हैं या वो नहीं दे रही। अच्छा जी, इसके बाद आता है जी कि किन किन सर्कमस्टांसेस के अंदर हम रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। तो जी ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, जो हमारा ऑडिट होता है इसी में हम रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा हम लोग रीजनेबल एश्योरेंस किसी भी मैटर में प्रोवाइड नहीं करते। क्यों? क्योंकि एक ऑडिट जो होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, ठीक है, उसके अंदर हम एक्सटेंसिव प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं, ज़्यादा प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं और हम उस पर, अ, ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करते हैं। लिमिटेड एश्योरेंस में अंदर हम इतना, अ, जब हमने किसी चीज़ पर देनी हो तो हम इतना टाइम इन्वेस्ट नहीं करते, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम वो होता भी नहीं है उस केस में। लेकिन एक ऑडिट जो होता है उसके अंदर एक बहुत ही ज़्यादा, अ, रीजनेबल टाइम पीरियड होता है, जिसमें एक ऑडिटर सुकून से बैठ के सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके सारी चीज़ों को श्योर करता है और फिर जाके अपना opinion at the end of the, अ, जो ऑडिट होता है वो प्रेजेंट करता है in form of report to the shareholders. ठीक है, तो क्योंकि रीजनेबल एश्योरेंस दी जा रही है एक ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, तो वो रीजनेबल एश्योरेंस आपकी पॉजिटिव भी होगी, यानी कि पॉजिटिव इस सेंस में नहीं कि ज़रूरी कि ज़रूरी है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो ट्रू एंड फेयर व्यू दे रही हैं। पॉजिटिव का यहाँ मतलब है कि उसका कॉन्फिडेंस लेवल ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि उसने प्रोसीजर ज़्यादा परफॉर्म किए होंगे, तो इस वजह से वो सर्टन है। यहाँ पे अनसर्टेनिटी का एलिमेंट कम हो जाता है कि भाई मुझे पता है कि मैंने क्या क्या चीज़ें परफॉर्म किया और मैंने बड़ा डिटेल इन्वेस्टिगेशन करके, बड़ी डिटेल प्रोसीजर परफॉर्म करके इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि या तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बिल्कुल गलत है। ठीक हो गया। तो इस तरह की जो होती हैं वो, अ, Assurances वो हम लोग ऑडिट में ही दे सकते हैं, बाकी में नहीं दे सकते, इसलिए क्योंकि हमने एक तो टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा रखा होता है ना, एक बहुत टाइम, वास्ट टाइम पीरियड होता है जिसके अंदर एक कंपनी का ऑडिट किया जाता है। ठीक है, तो उसमें हमारे पास बहुत टाइम होता है ये चीज़ों को चेक करने के अंदर कि भाई ये, ये मैनेजमेंट ने इन चीज़ें जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रेजेंट की हैं और इन पर हमारे ये, ये प्रोसीजर परफॉर्म करके हम इस कंक्लूजन पर पहुँचे हैं। तो वो एक बहुत ज़्यादा हमारे पास टाइम भी, अ, सफिशेंट होता है, हमारे पास स्टाफ भी सफिशेंट होता है। जो रिव्यू जो प्रोसीजर्स होते हैं उन पर हम लोग कम प्रो-, अ, वो स्टाफ रखते हैं, कम टाइम हमारी, अ, कंजम्पशन होती है, जबकि जो एक ऑडिट होता है वो वास्ट टाइम ड्यूरेशन और वास्ट स्टाफ, अ, एफिशिएंसी के साथ हो जाता है।
ठीक है जी, तो दो तरह की एश्योरेंस हमने पढ़ ली, लिमिटेड एश्योरेंस भी पढ़ ली और रीजनेबल एश्योरेंस भी पढ़ ली। अगले टाइप की जो आपकी एश्योरेंस आती है वो होती है एब्सोल्यूट एश्योरेंस। अगर हम देखें कि हमने लिमिटेड एश्योरेंस जो है उसको 50% कहा था, तो रीजनेबल एश्योरेंस हो सकता है 70% हो, 70 टू 75% होगी। ठीक है, तो जो आपका एब्सोल्यूट एश्योरेंस है that is 100%, which is not possible कि भाई हम 100% एश्योर हो सकें किसी ऐसी चीज़ के बारे में जो कि किसी और ने प्रिपेयर की है। ठीक है ना, यानी कि ये बिल्कुल इस तरह की बात है कि अगर हमें कोई बंदा कहे कि भाई इसने लोन लेना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल एक बैंक जो है, ठीक है, वो मैं और मेरा दोस्त जो है वो बैंक जाते हैं, ठीक है, और बैंक जाके जो मेरा दोस्त है वो कहता है भाई मुझे आप जो हैं वो इतना लोन दे दें, तो बैंक मुझे कहता है कि आप 100% इस बंदे की एश्योरिटी दें कि जो है ये बंदा पैसे लेके नहीं भागेगा और ये बंदा मुझे पैसे रिटर्न करेगा। तो कभी भी मैं चाहे जितना भी उसका कोई सगा क्यों ना हूँ, मैं कभी भी उस बंदे की 100% एश्योरेंस नहीं दूंगा। क्यों? क्योंकि उस बंदे को ही पता है कि वो कैसा उसने अपने उस पैसे को ट्रीट करना है। या तो वो बंदा ऊपर से ठीक है, ठीक है, अंदर से गलत है, ठीक है, या फिर वो हो सकता है ठीक भी हो, लेकिन मुझे एज अ थर्ड पर्सन नहीं पता कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है। इस वजह से मैं कभी भी एक 100% एश्योरेंस देकर जो है एक गारंटी नहीं दे सकता कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जो उस बंदे ने, जिस बंदे ने लोन लेना है वो बंदा ठीक ठाक है। बैंक को मैं कभी भी ये नहीं कह सकता। बिल्कुल इसी तरह से एक ऑडिटर जो होता है वो कभी भी user of the financial statement को ये नहीं कह सकता कि जो मैनेजमेंट है, ठीक है, उसने जो बनाई हुई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है, वो 100% जो है मैं उन पे आपको एश्योरेंस देता हूँ, एब्सोल्यूट एश्योरेंस देता हूँ कि ये बिल्कुल ठीक बनी है या बिल्कुल गलत बनी है। कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। रीजनेबल एश्योरेंस भी मैंने आपको कहा था कि वो 70% जो होता है वो एश्योरिटी के साथ दे सकता है, 30% स्टिल एग्जिस्ट, ठीक है। जबकि हम लिमिटेड एश्योरेंस की बात करें तो उसमें मैंने आपको बताया था कि that is 50% to 50% mostly, ठीक है, 50% चांसेस होते हैं, हो सकता है 50% हो सकता है, नहीं हो सकता, एक बैरियर रहता है अनसर्टेनिटी का। जबकि एब्सोल्यूट एश्योरेंस में वो बैरियर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से एक ऑडिटर जो होता है उसको उसके स्टैंडर्ड्स कभी अलाउ नहीं करते कि भाई एक ऑडिटर जो होता है वो किसी ऐसे सब्जेक्ट मैटर पर 100% एश्योरेंस दे, एक गारंटी, क्योंकि जब 100% एश्योरेंस होती है ना तो वो फिर एक गारंटी बन जाती है। 70% होगी तो पता होगा मैनेजमेंट उसको यूज़र को कि भाई 70% की दे रहा है, 30% अभी भी अनसर्टेनिटी है, ठीक है, वो 50% लिमिटेड में दे रहा है, 50% फिर भी अनसर्टेनिटी है। लेकिन जब वो एक 100% एश्योरेंस यानी एब्सोल्यूट एश्योरेंस देता है तो वो यूजर को क्या बता रहा है कि भाई मैं गारंटी देता हूं आपको इस बंदे की। जिस तरह से बैंक की बात कर रहे हैं तो मैं गारंटी देता हूं अपने दोस्त की कि भाई ये लोन लेके नहीं भागेगा या पैसे लेके नहीं भागेगा, जो कि मैं कभी भी नहीं दे सकता।
क्योंकि उसी बंदे को पता है कि उसने क्या करना है उसके साथ, ठीक है। तो इसी तरह से एक ऑडिटर कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं प्रोवाइड कर सकता, क्योंकि एब्सोल्यूट एश्योरेंस एक गारंटी बन जाती है और गारंटी जो है वो कभी भी हम नहीं दे सकते किसी भी बंदे के। हाँ, अपनी गारंटी हम दे सकते हैं, ठीक है, मैं बैंक के पास जाऊँ लोन लेने, मैं गारंटी दे सकता हूँ, कभी मैं आपको गारंटी देता हूँ, लिख के दे देता हूँ कि मैं नहीं भागूंगा लोन लेके, मैं आपका पैसा वापस दूंगा अगर रीपेमेंट करनी हुई विद इंटरेस्ट, ठीक है, लेकिन मैं किसी थर्ड पर्सन की गारंटी कभी भी नहीं दे सकता, ठीक है। तो इसी वजह से एक ऑडिटर कभी भी वो थर्ड पर्सन की बनाई हुई चीज़ पर एक फोर्थ पर्सन को गारंटी नहीं दे सकता कि भाई ये चीज़ इसने बिल्कुल ठीक बनाई है, ये चीज़ इसने बिल्कुल गलत बनाई है। क्यों? क्योंकि इनहेरेंट लिमिटेशंस होती हैं ऑडिट की। कुछ इनहेरेंट लिमिटेशंस का क्या मतलब है? कुछ ऐसी लिमिटेशंस होती हैं जो एक ऑडिट, ऑडिटर के प्रोसीजर्स को लिमिट कर देती हैं, जहां से आगे एक ऑडिटर जो होता है वो नहीं देख सकता, ठीक है, जिनकी वजह से वो हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस तो कभी भी नहीं प्रोवाइड कर सकता कि भाई ये चीज़ इस तरह, ये चीज़ इस तरह, क्यों लाइक that, ठीक है। तो बेसिकली बताने का मकसद ये है कि एक ऑडिटर जो होता है, ठीक है, जब वो गारंटी प्रोवाइड करता है, ठीक है, तो उसका मतलब ये होता है कि उसने हंड्रेड परसेंट ट्रांजैक्शंस को टेस्ट किया हुआ है, उसने स्टाफ भी हंड्रेड परसेंट बिल्कुल एफिशिएंसी के साथ, एक्यूरेसी के साथ सारी चीज़ें चेक की हैं, स्टाफ भी बिल्कुल अप्रोप्रिएट असाइन किया है, सारी की सारी चीज़ें एग्जामिन करके उसके बाद वो इस नतीजे पे पहुंचा है। तो कभी भी एक ऑडिटर जो होता है वो इस तरह नहीं कर सकता because of the inherent limitations of audit, ठीक है। अब इनहेरेंट लिमिटेशंस क्या है ये अब हम आगे पढ़ते हैं। जी, सबसे पहला फॉल्टी ऑडिटर्स जजमेंट, ठीक है। इसके अंदर मैंने आपको बता दिया था थोड़ी देर पहले कि एक ऑडिटर जो होता है उस केस के अंदर जहां पर स्टैंडर्ड्स के अंदर उसकी गाइडेंस, अ, मौजूद नहीं होती किसी भी मैटर के बारे में, तो फिर एक ऑडिटर क्या करता है कि वो अपनी जजमेंट के अकॉर्डिंग जो होता है उस चीज़ को अपने प्रोफेशनल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो होती है, प्रोफेशनल जजमेंट के अकॉर्डिंग फिर उस चीज़ को इवैल्यूएट करता है। तो हो सकता है क्योंकि एक ऑडिटर भी एक इंसान ही होता है ना, तो एक ऑडिटर एक इंसान होने के नाते गलती कर सकता है, उसकी जजमेंट्स फॉल्टी हो सकती हैं, स्टैंडर्ड्स के अंदर रिक्वायरमेंट, अ, जो रिक्-, एड्रेस थी, अ, जो रिक्वायरमेंट थी वो एड्रेस नहीं थी, जिसकी वजह से एक ऑडिटर ने फिर जाहिर सी बात है कोई ना कोई कंक्लूजन पे तो पहुंचना था, तो फिर उसने अपने जजमेंट्स लगाई, अपने एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग उसने इस चीज़ को एवैल्यूएट किया। हो सकता है कि वो एवैल्यूएशन, हो सकता है वो जजमेंट वो गलत हो, जिसकी वजह से एक ऑडिटर कभी भी जब अब खुद पे वो गलती होगी, उसकी खुद के परफ-, चीज़ों में गलती होगी, एक अनसर्टेनिटी होगी, तो कभी भी तीसरे बंदे को कभी भी अपने काम की हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस नहीं दे सकता, जो कि also inherent limitations of audit है। इसके बाद जी आपके पास आता है collusion, frauds and complex structures.
जो मैनेजमेंट होती है जब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रेजेंट करती है ना, ठीक है, तो हो सकता है कि उसके अंदर उसने कोई फ्रॉड किया हो, हो सकता है कि कोलूजन्स की फॉर्म के अंदर कोलाइड होके एक से ज़्यादा बंदे मिल के कोलूजन उन्होंने किया हो और मिल के फ्रॉड किया हो। जब एक से ज़्यादा बंदे मिल के कोई भी काम करते हैं तो उनका भी मकसद यही होता है कि हम इतनी सफाई से काम करें कि इतने कम्प्लेक्स कर दें उस स्ट्रक्चर को कि पता ही ना लग सके कि एट द एंड मुजरिम कौन है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह से जब एक से ज़्यादा बंदे इन्वॉल्व हो जाते हैं फ्रॉड के अंदर, एक का फ्रॉड पकड़ना शायद आसान हो, कंपैरेटिवली ईजी होता है अगर हम लोग कंपेयर करें इस चीज़ को ज़्यादा बंदों के मिल के फ्रॉड करने से, ठीक है। हो सकता है एक बंदे ने एक ट्रांजैक्शन के अंदर फ्रॉड किया, दूसरे ने उस ट्रांजैक्शन को पता नहीं किस तरह से तोड़ मड़ोड़ के क्या चीज़ प्रेजेंट कर दी हो और आगे रख दी हो यूज़र के। अब यूज़र चाह रहा है कि जी ऑडिटर जो है इसको वेरीफाई करे, ऑडिटर जो होता है, ठीक है, वो कितना ही ज़्यादा एफिशिएंट क्यों ना हो, लेकिन वो फ्रॉड को जो कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स होते हैं या कोलूजन्स होते हैं, still there is an uncertainty के एक ऑडिटर जो होता है हो सकता है उनको आइडेंटिफाई ना कर पाए। तो इस केस के अंदर भी there exist an inherent limitation के जो है कंक्लूजन और फ्रॉड हो सकते हैं कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स की बेस पर जिनको ऑडिटर वेरीफाई ना कर सके, और जब वो नहीं कर सकेगा, खुद का काम नहीं ठीक, तो वो किसी को भी एश्योरेंस प्रोवाइड हंड्रेड परसेंट नहीं कर सकता। Next is estimates and judgement of the management. ये और ये दोनों डिफरेंट हैं, ठीक है। यहाँ पर जो स्टार्ट वाला था इसके अंदर हम ऑडिटर की जजमेंट की बात कर रहे थे, जबकि यहाँ पर हम लोग मैनेजमेंट की जजमेंट की बात कर रहे हैं कि मैनेजमेंट हो सकता है जो उसने कोई ना कोई एस्टिमेट किया हो, जो कि डिप्रेस, फॉर एग्जांपल अगर हम देखें कि एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस होता है हमारा, जो कि हमने एसेट्स के का जो यूजेज होती है उसकी, उस कर, उस पर हमने उसको प्रेजेंट किया होता है कि भाई एक एसेट को हमने इतने साल यूज़ किया, ठीक है, और इतने यूजफुल लाइफ थी इसकी, डिवाइड करें स्ट्रेट लाइन बेसिस पर तो इतना पर ईयर डेप्रिसिएशन एक्सपेंस हमारा एनुअल बेसिस पर हम एस ओ सी आई को चार्ज कर देंगे, ठीक है। अब वो जो एक्सपेंसेस के अंदर फॉर एग्जांपल एक डेप्रिसिएशन एक्सपेंस की फिगर आ रही है, ठीक है, अब ऑडिटर के पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आई, उसने वो डेप्रिसिएशन एक्सपेंस की फिगर जो आ रही है फॉर एग्जांपल वन थाउजेंड आ रही है, उसको उसने वेरीफाई करना है। वो क्या क्या कर सकता है? हो सकता है कि डेप्रिसिएशन एक्सपेंस आपको भी पता है कि दो मेथड्स मोस्टली यूज होते हैं, डब्ल्यू डी वी पे भी हो सकता है और वो स्ट्रेट लाइन बेसिस पर भी हो सकता है। हो सकता है उसने मैनेजमेंट ने यूजफुल लाइफ उसकी दस साल रखी हो, हो सकता है एसेट की यूजफुल लाइफ उसने पाँच साल रखी हो, हो सकता है उसने पंद्रह साल रखी हो, हो सकता है बीस साल रखी हो, ठीक है। हो सकता है उसने उसकी कॉस्ट जो है, ठीक है, वो उसने हिस्टोरिकल कॉस्ट की बेस पे किया हो, हो सकता है उसकी कॉस्ट जो है वो रिवैल्यूड अमाउंट की बेस पे, रिवैल्यूएशन के बाद जो है उसकी जो नई कॉस्ट, जो रिवैल्यूड अमाउंट है उसकी बेसिस पे उसने डिप्रिशिएट किया हो। अब ये हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, क्यों आ रहा है? इसलिए क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ें हैं जिन पर एक मैनेजमेंट जो होता, का बंदा होता है वो कभी भी सर्टन नहीं हो सकता कि जी यूजफुल लाइफ इस एसेट की ये होगी। हमें क्या पता भाई आज हम खड़े होकर हमने ये एसेट खरीदा है, हमें क्या पता कि ये एसेट कितने साल चलना है। एक एस्टिमेट हम कर सकते हैं कि हो सकता है मार्केट में बाकी सारे जो एसेट्स हैं इस तरह के वो भी दस साल चलते हैं, तो हो सकता है हमारा वाला भी दस साल चल जाए, लेकिन ये हो सकता है is always an estimate, it is not an accurate figure. That is why There exist an inherent limitation, ठीक है, कि जो एस्टिमेट्स और जजमेंट मैनेजमेंट ने इन्वॉल्व करके उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में फिगर्स लिखी होंगी, हो सकता है कि वो एस्टिमेट्स और जजमेंट्स जो हैं वो गलत हों, हो सकता है सही हो, हो सकता है गलत हो। तो एक अनसर्टेनिटी आ गई। When there is an uncertainty, auditor never expresses his conclusion in the form of absolute assurance. तो इस वजह से भी एक इनहेरेंट Limitations of Audit बन गई। इसके बाद हमारे पास आता है जी प्रोविजन ऑफ इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन। ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि एक ऑडिटर के पास जब इंफॉर्मेशन आनी है, जब वही कंप्लीट नहीं होनी, तो एक ऑडिटर किस तरह से उस पर हंड्रेड परसेंट ओपिनियन दे सकता है। हो सकता है मैनेजमेंट ने दस एसेट्स को डेप्रिशिएट किया हो, ग्यारहवें एसेट का रिकॉर्ड ही ना रखा हो डेप्रिसिएशन का, और कह रहे हो कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ये प्रॉफिट आ रहा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ये एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आ रही है। अब किस तरह से एक ऑडिटर वेरीफाई कर सकता है जबकि उसको दस ग्यारहवें एसेट का पता ही नहीं है कि ये एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं, ठीक है। तो जब वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, क्यों? क्योंकि मैनेजमेंट ने उसको प्रोवाइड ही नहीं किया फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी ही नहीं है ऑडिटर को, तो वो किस तरह से उसकी बेस पर, उस इनकम्प्लीट बेसिस पर, इंफॉर्मेशन की बेसिस पर एक कंप्लीट आपको एश्योरेंस दे दे, कभी भी ऐसा नहीं होता। तो there also exist an inherent limitation के, अ, क्योंकि, अ, जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है मैनेजमेंट की तरफ से, जब वही सर्टन, वही ट्रू नहीं है, वही पूरी कंप्लीट नहीं है, ठीक है, तो एक ऑडिटर भी कभी भी उसको हंड्रेड परसेंट जो है वो श्योर नहीं कर सकता। अगला जी हमारे पास आता है टाइम एंड कॉस्ट लिमिटेशन। तो भाई ये भी सिंपल सी बात है कि अगर ऑडिट की बात करें तो हो सकता है कि एक टाइम लिमिटेशन जो है कंपनी की तरफ से हो जी कि ऑडिटर के पास आए भी ये हमारी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है ना, ये आपने तीन महीने के बजाय ना एक महीने के अंदर ऑडिट करके देते नहीं, क्योंकि हमने आगे इनको बैंक वालों को दिखाना है ताकि वो हमें हमारे जो लोन है प्रोजेक्ट के लिए उसको अप्रूव करके दे सकें, हमें अपना नया प्रोजेक्ट या प्लांट लगाना है, ठीक है। तो अब क्योंकि एक ऑडिटर के पास टाइम की लिमिटेशन आ गई है, पहले उसको जो है वो तीन साल, तीन महीने सॉरी जो है वो, अ, उसके पास थे एक कंप्लीट ऑडिट परफॉर्म करने के अंदर, तो वो सुकून से बैठ के कर रहा था, सारी चीज़ें सही से चेक कर रहा था। अब जैसे ही उस पर एक टाइम लिमिटेशन, टाइम बाउंड्री आ गई, तो अब जो है एक ऑडिटर जो होता है वो लिमिट हो गए उसके ऑडिट, ऑडिट के प्रोसीजर्स, जिसकी वजह से इन लिमिटेशन आ गई कि अब क्योंकि टाइम लिमिटेशंस, अ, आ गई है बीच में, तो इस वजह से एक ऑडिटर अपने प्रोसीजर्स को श्रिंक कर देगा, करेगा वही सारे प्रोसीजर्स, लेकिन अब वो जल्दी जल्दी में करेगा। क्यों? क्योंकि उसने आगे रिपोर्ट्स जो है वो ऑडिटर को सबमिट करा, अ, वो यूज़र को सबमिट करानी है ताकि वो, अ, जो भी काम कर सके उसके साथ। तो जब भी टाइम लिमिटेशन आ जाती है तो इस वजह से भी एक ऑडिटर के जो प्रोसीजर्स होते हैं अब वो श्रिंक हो जाते हैं, तो एक ऑडिटर जल्दी जल्दी में काम जो करता है वो हमेशा उसमें कोई गलती रह जाती है, तो जिस वजह से एक ऑडिटर कभी भी ये चीज़ की गलती नहीं कर सकता दूसरी कि वो एब्सोल्यूट एश्योरेंस उस काम पर दे दे अपनी। उसके बाद आता है जी टाइम हो गया, उसके बाद आता है जी कॉस्ट लिमिटेशन। तो कॉस्ट लिमिटेशन भी वही चीज़ है कि क्योंकि एक ऑडिटर जो होता है, ठीक है, उसको जो काम, जो फर्म्स होती हैं, हमने पढ़ा सी ए फर्म्स जो होती हैं, ठीक है, वो ऑडिट सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं मोस्टली, ठीक है, वो बाकी चीज़ें भी प्रोवाइड सर्विसेज प्रोवाइड कर सकती हैं, लेकिन बेस्ड जो मोस्टली होता है वो ऑडिट सर्विसेज, एश्योरेंस सर्विसेज जो होती हैं वो प्रोवाइड करती हैं। अब कॉस्ट लिमिटेशन की वजह से जाहिर सी बात है उनको जो पे मिलनी थी, ठीक है, जो काम करने की तनख्वाह मिलनी थी, अगर वही उनको सही नहीं मिली, ठीक है, तो वो काम भी सही तरीके से परफॉर्म नहीं करेंगे। जब काम सही तरीके से परफॉर्म नहीं करेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट कभी भी उस काम के बारे में श्योरिटी नहीं दे सकते। आगे आता है जी no legal power to search, ठीक है। अब ये क्या चीज़ है, ये बिल्कुल इस चीज़ को आप इस चीज़ से रिलेट कर सकते हैं कि एक मैनेजमेंट ने इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड की, ठीक है, मैनेजमेंट ने ग्यारहवें एसेट के बारे में हमें बताया ही नहीं, ठीक है। तो एक तो ये बात होगी ना कि इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन की बेस पे हम कुछ नहीं कर सकते। अगर इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन होती और हमारे पास लीगल पावर होती कि हम मैनेजमेंट के उधर गोडाउन में जाकर उस एसेट को ढूंढें, उस एसेट को चेक करें कि भाई हो सकता है एक एसेट जो है ना वो ऐसा होगा, तो वो पूरा सर्च करते करते रहे, हमारे पास वो लीगल पावर भी नहीं है। जो हमारे ऑडिट स्टैंडर्ड्स हैं वो हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते कि भाई हम लोग एक लीगल पावर टू सर्च हमारे पास नहीं है, कि हम लोग लीगली एम्पावर्ड नहीं है कि हम लोग अगर मैनेजमेंट हमसे कुछ छुपा रही है या हमें लगे कि वो इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है तो हम जाके वहाँ पर सर्च करने लग जाए। हमारे पास ये नहीं, हमें जो चीज़ मिली है हमने उसी की बाउंड्री में रह रहकर हमने अपने इस प्रोसीजर सारा कुछ काम करना है। तो because of no legal power to search, an auditor cannot provide 100% assurance on his work and therefore cannot provide a guarantee on the financial statements. ठीक हो गया जी। जी आगे आता है परसुएसिव नॉट कंक्लूसिव, ठीक है। अब इसकी इसकी बात कर लेते हैं आगे बड़ी डिटेल के अंदर, इस पे आगे हम बात करेंगे क्योंकि ये आगे एक ऑडिट एविडेंस का जो हमारा चैप्टर है उसके अंदर भी ये डिस्कस होगा, लेकिन क्योंकि अब ये यहाँ पर आ चुकी है इनहेरेंट लिमिटेशंस तो इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। परसुएसिव एंड नॉट कंक्लूसिव का क्या मतलब है कि जाहिर सी बात है हमने पढ़ा है कि एक ऑडिटर जो होता है टू बी स्पेसिफिक, ठीक है, वो अपने प्रोसीजर्स जो होता है, ठीक है, जब वो करता है तो वो कुछ एविडेंसेस की बेस पे करता है ना, ठीक है। अगर उसको एविडेंस मिलेगा उस पर वो प्रोसीजर परफॉर्म करके देखेगा कि ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ गलत है, ठीक है। अब जो एविडेंस उसके पास उसको मिला है, हो सकता है कि वो परसुएसिव तो हो, ठीक है, यानी कि वो इतना परसुएसिव तो वो सफिशिएंट तो हो, ठीक है, कि इस पर प्रोसीजर परफॉर्म करके वो ये देख सके, लेकिन कंक्लूसिव तो नहीं है ना। कंक्लूसिव का मतलब है कि वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट तो वो एविडेंस नहीं है। फॉर एग्जांपल मैनेजमेंट ने मैनेजमेंट ने जो है उसको ऑडिटर ने मैनेजमेंट को कहा था कि जी आपने जो आप जो बात कर रही हैं कि आपके पास ग्यारहवां एसेट नहीं है, मैनेजमेंट को हमने कहा कि जी आपका ग्यारहवां एसेट किधर है, तो वो कहती है, मैनेजमेंट कहती है मेरे पास ग्यारहवां एसेट है ही नहीं, तो हमने कहा नहीं है तो आप हमें एक रिटर्न रिप्रेजेंटेशन एक पेज पर लिख कर दे दें और नीचे साइन कर दें अपने कि जो है आपका जो आप जो कह रहे हैं वो ग्यारहवां एसेट आपके पास नहीं है। अब वो जो रिप्रेजेंटेशन रिटर्न रिप्रेजेंटेशन मैनेजमेंट की तरफ से हमारे पास आई है वो एक एविडेंस है हमारे लिए, हमारे Audit का, ठीक है, कि इसके अकॉर्डिंग ये जो फिगर आ रही है ना, इस पर मैनेजमेंट ने ये एविडेंस हमें मिला है मैनेजमेंट की तरफ से, जो कि वो कह रहे हैं कि ग्यारहवां एसेट है ही नहीं, ठीक है, तो हो सकता है कि डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन में इन्होंने गलती कर दी हो कोई, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल वो जो हमारे पास एविडेंस आया है वो परसुएसिव तो है, वो ये हमें परसुएड तो कर सकता है, ऐसा ऐसा, ऐसा एविडेंस है कि हमें वो परसुएड कर सके, लेकिन अगेन ऐसा, ऐसा एविडेंस नहीं है जो कि पूरी तरह से कंक्लूसिव हो, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें तो परसुएसिव क्या होता है, कच्ची पक्की, ठीक है, कच्चे पक्के एविडेंस तो हमारे पास हैं, लेकिन जो कंक्लूसिव होते हैं वो पक्के पक्के एविडेंस हैं, पक्के पक्के एविडेंस हमारे पास कभी भी नहीं आते, ठीक है। तो इस वजह से क्योंकि जो एविडेंसेस हमें मिलते हैं, हो सकता है कि उनके अंदर कोई ना कोई गलती हो, हो सकता है वो फ्रॉड के अगेंस्ट आ रहे हों, हो सकता है मैनेजमेंट चाहती ही ना हो कि हमें वो ग्यारहवां एसेट कभी मिले, ठीक है। तो इस वजह से उसने काम निपटाने के लिए जल्दी जल्दी हमें एक एविडेंस की फॉर्म में एक, एक कागज़ के ऊपर लिख कर दे दिया, ठीक है। तो अब हम कभी भी उस कागज़ की बेस पर हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस नहीं दे सकते कि भाई मैनेजमेंट के कहने के बावजूद हम जो है वो उस पर हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस दे दें कि भाई उन, वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उनके पास कोई इस तरह का कुछ भी नहीं है, ठीक है, हम हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस इस चीज़ की देते हैं। कभी भी ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक ऑडिटर का जो सिग्नेचर होता है, ठीक है, ये बात मैं भूल गया था स्टार्ट में करना, एक ऑडिटर का जो सिग्नेचर होता है जब वो एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट के को ऑडिट करता है और ऑडिट रिपोर्ट उसके साथ अटैच होती है जो उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, उस पर जो एक एंगेजमेंट पार्टनर सिग्नेचर करता है वो सिग्नेचर की बड़ी वर्थ होती है। एक वही सिग्नेचर एक ऑडिटर का जो होता है जब वो ऑडिटर रिपोर्ट जो होती है उसके पास जाती है यूज़र के पास, तो वो यूज़र का कॉन्फिडेंस को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से यूज़र्स जो होते हैं वो हो सकता है इन्वेस्टमेंट उन्होंने डिसीजन लेना हो इस कंपनी के अंदर, तो वो कह रहे हैं जी इस कंपनी की ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमारे पास लाएं ताकि हमें पता लगे कि ये कंपनी इस हालत में है कि हम अगर इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें ये इन रिटर्न हमें डिविडेंड्स पे कर सकती है या हमारे हमें प्रॉफिट दे सकती है कि का पार्ट दे सकती है कि नहीं दे सकती। अब हमारे एक गलत डिसीजन की बेस पर उस बंदे की नहीं बल्कि करोड़ों इन्वेस्टर्स जो होंगे जो उस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे, ऐसी कंपनी के बारे में जिस पे हमने गलत एश्योरेंस दे दी है गलती से, ठीक है, हमारी एक छोटी सी गलती की वजह से हमारी पूरी की पूरी जो एक रेपुटेशन है उस ऑडिट फर्म की वो ख़राब हो सकती है, जिसकी वजह से जो पूरी की पूरी कंपनी है, ठीक है, वो तो डूबेगी डूबेगी जो हमारी ऑडिट फर्म है, ठीक है, क्योंकि एक अगर ऑडिटर ने, एक एंगेजमेंट पार्टनर ने गलत किया तो वो पूरी फर्म को उसकी सज़ा मिलती है, वो पूरी फर्म बंद हो जाती है। जिस तो एक गलत सिग्नेचर की वजह से, एक गलत चीज़ की वजह से हमारे कितना हमें नुकसान होता है, ये जब आप लोग आगे प्रैक्टिकल लाइफ में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस करेंगे तो आपको आइडिया होगा। आप लोग केसेस देखेंगे, ऐसे काफ़ी केसेस हैं ऐसे इंटरनेट पे भी काफ़ी आर्टिकल्स हैं, काफ़ी ऐसी फर्म्स थी जो कि स्टार्ट स्टार्ट में हमारी बिग फाइव फर्म्स हुआ करती थी और अब वो बिग फोर रह चुकी हैं। तो वो जो बिग फिफ्थ थी एक, ठीक है, उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था कि एक ऑडिटर जो था उनका, उन्होंने गलत रिपोर्ट, एक गलत एश्योरेंस की वजह से, ठीक है, गलत जो है उनकी उन्होंने रिपोर्ट दे दी थी, जिसकी वजह से वो पूरी फर्म जो है वो तबाह बर्बाद हो गई थी और वो कंपनी जिन जिनकी बेस पर, जिनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर उन्होंने इंश्योरेंस दी थी, उनके जितने भी शेयर होल्डर थे, जितने स्टेक होल्डर थे जिन्होंने उनमें इस, इसमें इन्वेस्टमेंट की हुई थी, किस बेस पे, हमारी रिपोर्ट की बेस पर, ठीक है, वो सारे के सारी उनकी इन्वेस्टमेंट भी डूब गई थी और वो उनका भी बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था और वो फर्म जो ऑडिट की थी वो भी बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई थी। And now we only have big four firms, neither big five. ठीक है जी। तो बताने का मकसद सिर्फ आप लोगों को ये था कि एक ऑडिटर की जो जजमेंट होती है, एक ऑडिटर का जो कंक्लूजन होता है वो इतना वैल्यू रखता है, बहुत सी चीज़ों के साथ वो कनेक्टेड होता है और उस एक गलती जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े सर्कमस्टांसेस जो होते हैं, बड़े सीरियस क्रिटिकल सर्कमस्टांसेस जो होते हैं वो अराइज कर सकती है। ठीक है, तो इसलिए एक ऑडिटर कभी भी, कभी ज़िंदगी में कभी भी ऑडिट में एब्सोल्यूट एश्योरेंस प्रोवाइड नहीं करता, क्योंकि एब्सोल्यूट एश्योरेंस का मतलब एक गारंटी है जो एक ऑडिटर जो होता है ऐसी सब्जेक्ट मैटर पर देता है जो कि किसी रिस्पॉन्सिबल पार्टी ने, किसी थर्ड पर्सन ने बनाई होती है। तो कभी भी हम थर्ड पर्सन के बारे में हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते। हाँ, आपका दोस्त है ना, आप फिफ्टी परसेंट श्योर हो सकते हो कि यार ठीक है, मैंने इसके साथ दो तीन साल गुजारे, मुझे पता है कि ये कैसा है, इसकी नीयत कैसी है। ठीक है, सत्तर परसेंट एश्योरेंस हो सकती है अगर आपको वो बेस्ट फ्रेंड हो, एट्टी परसेंट हो सकती है, हंड्रेड परसेंट कभी भी आप श्योर नहीं हो सकते, क्योंकि आपको पता है कि अगर आपने गारंटी दी, आपने श्योरिटी दी, लॉ के अंदर भी ये कॉन्सेप्ट है श्योरिटी का, कि अगर एक बंदे के बिहाफ पे आप उसकी श्योरिटी किसी थर्ड पर्सन को देते हो तो वो थर्ड पर्सन अगर वो जो बंदा है जिसके बारे में आपने श्योरिटी दी है, अगर वो डिफ़ॉल्ट करता है, अगर वो पेमेंट नहीं करता बैंक को, या अगर वो पैसे लेके भाग जाता है, तो बैंक आपको आके पकड़ेगा कि भाई तुमने श्योरिटी दी थी ना इसकी, तुम हंड्रेड परसेंट तुमने इंश्योरेंस दी थी इसकी, आओ जाके दो पैसे मुझे वापस। ठीक है, तो कभी भी हम इस तरह के काम नहीं कर सकते। तो इस वजह से एक ऑडिटर भी जो होता है वो हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस नहीं दे सकता। ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है with respect to the paper point of view. ठीक है, काफ़ी दफ़ा से बहुत तरीक़ों से टेस्ट होके आ सक, आ सकता है ये कॉन्सेप्ट। सिनेरियो बेस भी हो सकता है, एक सिनेरियो आपको दिया जा सकता है जिसमें आपको बताया जा सकता है, बताएं जी इस पर ऑडिटर का क्या अप्रोच होनी चाहिए, कोर्स ऑफ एक्शन होनी चाहिए, लिमिटेड एश्योरेंस होनी चाहिए, रीजनेबल होनी चाहिए, वो एब्सोल्यूट एश्योरेंस दे। तो एब्सोल्यूट एश्योरेंस तो आपने मर के भी नहीं देनी अपने पेपर के अंदर, ठीक है ना। लेकिन लिमिटेड एश्योरेंस एंड जो रीजनेबल एश्योरेंस है वो आप बिल्कुल जो है सर्कमस्टांसेस को एवेल्यूएट करके फिर आप लोग उस पर अपना डिसीजन दे सकते हैं।
बाकी जो पास पेपर्स हैं वो आप लोग इसके चैप्टर वाइज पास पेपर्स तो इंटरनेट पे वैसे भी अवेलेबल होते ही हैं। फेसबुक का जो पेज है हमारा सी एस स्टार उस पर भी अवेलेबल हैं, ठीक है। तो वो आप लोग देख सकते हैं कि काफ़ी लोगों ने शेयर करते हैं, वो चैप्टर वाइज पास पेपर होते हैं। लेकिन पास पेपर की मैं जो प्रैक्टिस करवाऊँगा वो मैं बिल्कुल एंड पे करवाऊँगा और मैं पूरे पूरे पास पेपर्स की प्रैक्टिस कराऊँगा ताकि आप लोगों को पता हो कि यार आपने पूरा कोर्स कवर कर लिया, अब अगर आप पास पेपर अटैम्प्ट करते हैं तो then on what position you are, ठीक है, आप अपने आपको वैल्यूएट कर सकें कि भाई आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अब आप पेपर लेवल क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व कर सकते हैं या नहीं कर सकते। मेरे यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चंस कराता रहूँ कराता रहूँ उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसमें बड़ी लिमिटेड सी नॉलेज होगी और जो ओवरऑल नॉलेज होगी वो आपको नहीं पता होगी, ठीक है। तो पहले एक ऑडिट आप पूरा एक दफ़ा पढ़ लें, उसके बाद फिर जब आप पेपर सॉल्व करते हैं then you are in a better position to answer those questions, ठीक है जी। तो ये हमारा लेक्चर था, ठीक है। इसके अंदर हमने लेवल्स ऑफ एश्योरेंस पढ़े और इनहेरेंट Limitations of Audit पढ़ी कि एब्सोल्यूट एश्योरेंस जो है हम क्यों नहीं दे सकते इनहेरेंट Limitations of Audit की वजह से, ठीक है जी। अ, बाकी इसको रिवाइज़ कीजिएगा, पिछले लेक्चर्स भी बिल्कुल रिवाइज़ करते रहिएगा। और अगर आपको ये जो लेक्चर्स हैं ये पसंद आ रहे हैं तो जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा।